हेलो लर्नर्स, स्वागत है आपका eLearnam के यूट्यूब चैनल पे। Quick recalling of molecular biology topics के माइंड मैप सीरीज थ्री में आप सबका स्वागत है। आज इस माइंड मैप सीरीज में हमने जो टॉपिक कवर किया है वो Chargaff's rule है, ठीक है। हम ऐसे ही छोटे-छोटे कई सारे छोटे-छोटे टॉपिक्स के माइंड मैप्स क्रिएट करके लाएंगे जो आपको, अ, जो बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं होंगे, बट हाँ वो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को रिकॉल करने में, सारे, अ, ज़रूरी चीज़ों को याद रखने में आपको हेल्प करेंगे। और इन माइंड मैप्स की अगर आपने स्क्रीनशॉट ले ली या फिर इसको खुद से ही एक बार देख के ड्रॉ कर लिया तो ये आपको, अ, ईजिली ग्रैब करने में काफ़ी हेल्प करेंगे, आपके नोट्स को ईजिली ग्रैब करने में, रिमेंबर रखने में काफ़ी हेल्प करने वाले हैं। तो Chargaff's rule को हम just one, uh, one mind map के थ्रू समझेंगे। इसमें क्या, Chargaff ने कुछ रूल्स दिए थे जिनमें जिसको बहुत इंपॉर्टेंट अगर हम देखें तो उसमें कुछ पॉइंट्स हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला जो है कि उन्होंने बताया था कि प्यूरिन्स, प्यूरिन्स की क्वांटिटी जो है वो हमेशा इक्वल होगी पायरिमिडिन्स के क्वांटिटी की। प्यूरिन्स की जो क्वांटिटी है वो हमेशा इक्वल होगी पायरिमिडिन्स की क्वांटिटी के। इसका मतलब क्या है कि प्यूरिन्स जो हैं ए और जी, इनका क्वांटिटी हमेशा होगा टी और सी के। क्यों, ये अब ये कैसे होता है मैं बताती हूँ कि ए जो होता है वो ऑलवेज पेयर करता है टी के साथ, ठीक है, डबल हाइड्रोजन बॉन्ड्स के साथ, ठीक है। ऐसे ही जो ग्वानिन होता है वो हमेशा साइटोसाइन के साथ पेयर करता है तीन हाइड्रोजन बॉन्ड्स के साथ। तो अब जब ज-, कभी भी कोई, अ, डीएनए स्ट्रैंड होगा, ठीक है, डबल स्ट्रैंड, तो जब उसमें ए की जितनी क्वांटिटी होगी उतनी ही टी की क्वांटिटी होगी, तभी तो वो बाइंड करेंगे, ठीक है। ऐसे ही जी की जितनी होगी उतनी ही सी की होगी, तब वो बाइंड करेंगे। तो अगर कहीं हम सपोज कर लें कि बीस एडेनिन है, ठीक है, तो कितने थाइमिन्स होंगे, ऑब्वियसली बीस होंगे, ठीक है। अब ये अगर हम टोटल क्वांटिटी हंड्रेड समझे, टोटल को हंड्रेड परसेंट समझे, ठीक है, तो ट्वेंटी परसेंट एडेनिन हो गया और ट्वेंटी परसेंट हो गया हमारा थाइमिन, ठीक है। अब बचा कितना, हंड्रेड में से ट्वेंटी ट्वेंटी माइनस किया, कित हंड्रेड माइनस फोर्टीन, तो हमारा कितना आया सिक्सटी परसेंट। अब सिक्सटी परसेंट में जो भी होगा वो रिमेनिंग, आ, रिमेनिंग क्वांटिटी होंगी। अब रिमेनिंग में क्या है, जी और सी बचा है, तो थर्टी परसेंट जो होगा वो जी की क्वांटिटी होगी और थर्टी परसेंट जो होगा वो सी की क्वांटिटी होगी, ठीक है। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि प्यूरिन्स की क्वांटिटी जो है वो पायरिमिडिन्स के बराबर होगी, चाहे वो नंबर में दिया हो चाहे वो परसेंट में दिया हो, कैसे भी दिया हो। तो आपको हमेशा जानना है कि ए ए इक्वल टू टी होगा, जी इक्वल टू जी का क्वांटिटी जो है वो इक्वल टू सी होगा, ठीक है।
अब ऐसे ही हम ये देख सकते हैं कि ये जो प्यूरिन्स हैं, प्यूरिन्स का सम जो होगा वो पायरिमिडिन्स के बराबर यहाँ पे है ना, जो बोला गया है वही है ना, कि यहाँ पे अब अगर हम ऐसे देख सकते हैं तो ऐसे भी देख सकते हैं कि ट्वेंटी और ये थर्टी मिला के फिर इधर ट्वेंटी और ये थर्टी, क्योंकि यहाँ पे हमने निकाला है कि ट्वेंटी एडिनिन है, ट्वेंटी थाइमिन है, तो ट्वेंटी एडिनिन की वैल्यू रखी, ट्वेंटी थाइमिन की रखी, यहाँ पे निकाला थर्टी जी और थर्टी ही सी, ठीक है। तो दोनों तरफ हम क्या देख रहे हैं, पचास is equal to पचास, ठीक है। प्यूरिन्स और पायरिमिडीन्स के नंबर जो है वो बराबर हो रहे हैं, तो मतलब ये जो सम है प्यू ए प्लस जी का वो इक्वल है टी प्लस सी के, ठीक है। ऐसे ही अगर हम इधर देखें तो अगर, अगर हम इसको इस तरह लें कि एक प्यूरिन है एक पायरिमिडीन है, ठीक है, तो उसका सम जो है वो नहीं होगा बराबर दूसरे प्यूरिन और पायरिमिडीन के, ठीक है। इस तरह से हम नहीं ले सकते इसको। जैसे अगर हम इसको देखें तो एक ही क्वांट एक ही क्वांटिटी हम कितना ट्वेंटी ले लेंगे, टी की कैसे ले लेंगे, ट्वेंटी ले लेंगे। अब उधर क्या है, थर्टी थर्टी है, जी और सी की क्वांटिटी थर्टी थर्टी निकाली हमने, तो यहाँ पे अगर हम ये ये वैल्यू रख दें twenty plus twenty is equal to thirty plus thirty, possible है ये? नहीं, नहीं, बिल्कुल भी नहीं पॉसिबल है। तो इस तरह से ये भी ये रूल हो जाएगा Chargaff's के रूल में, ठीक है। और ये हमें काफ़ी हेल्प करेगा एमसीक्यूज़ में उन नंबर्स को जानने में जो कि ऐसे बहुत सारे एमसीक्यूज़ आते हैं जिसमें नाइट्रोजनस बेसिस की क्वांटिटी पूछी जाती है, तो इनमें परसेंटेज के बेसिस पे पूछी जाती है। कभी बेसिस के नंबर्स दे देते हैं कि इतने एडेनिन हैं तो कितने थाइमिन होंगे, कितने साइटोसिन होंगे। तो इस तरह से हमें ये चीज़, ये Chargaff's रूल जो है वो काफ़ी हेल्प करेगा इन एमसीक्यूज़ को सॉल्व करने में। तो उम्मीद है कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.